हाँ जी, क्या हाल चाल? ले फिर आ गए। तुम लोगों को क्या लगता था नहीं लौटेंगे? गलत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर। और इस नई शुरुआत में, नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं IBPS AFO के Special Series. जी हाँ, इस वीडियो में, इस सीरीज़ में हम बात करेंगे IBPS AFO 2022 के लिए Special Series, अब की बार AFO पार। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो और एक नई शुरुआत हम कर रहे हैं फिर से Agri Mantra टीम के द्वारा। तो यहाँ पर हम IBPS AFO mains के लिए टॉप 20 क्वेश्चंस को जानेंगे। तो फिर से आपको लग जाना है, जो कुछ मार्क्स से रह गए हैं या जो अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं IBPS AFO के लिए, तो आप हमारे Agri Mantra चैनल से जुड़ जाइए। हम यहाँ पर आपको IBPS AFO के लिए कंप्लीट Special Series लेकर आए हैं। यहाँ पर हम टॉप 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे और इस वीडियो में हम हॉर्टिकल्चर से जुड़े हुए टॉप 20 क्वेश्चंस को जानने वाले हैं। तो अगर आप IBPS AFO की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो, ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे आज के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बारे में। तो यहाँ पर बात हो रही है symptom of citrus canker appear on the plant. ये जो है आपका IBPS AFO 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। और यहाँ पर बात हो रही है कि जो सिट्रस कैंकर होता है उसके कौन-कौन से प्लांट के पार्ट्स में अपने जो है अपीयर होते हैं सिम्टम। तो लीव्स में भी होते हैं, फ्रूट्स में भी होते हैं और ब्रांच में भी होते हैं, यानी कि ऑल ऑफ these यहाँ पर जो है राइट आंसर होने वाला है। इसके अलावा बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की, which of the following variety is of gladiolus, मतलब कि ग्लैडियोलस की कौन-कौन सी वैरायटी यहाँ पर हो सकती हैं। तो ज्वाला, गज़ल और प्रियदर्शनी, ये सभी जो हैं ग्लैडियोलस की यहाँ पर वैरायटी होने वाली हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, और ये भी आपके एग्जाम में आया हुआ है। ज्वाला, गज़ल, प्रियदर्शनी, ये जो है ऑल ऑफ these, यानी यहाँ पर आंसर होगा, और ये ग्लैडियोलस की वैरायटी है। इसके अलावा आगे बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की, the time of planting main crop of potato in northern plain, यानी कि नॉर्दर्न प्लेन में जो है पोटैटो को प्लांट करने के लिए टाइम सबसे बढ़िया कौन सा होगा, तो फर्स्ट फोर्टनाइट ऑफ अक्टूबर जो है यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। इसके अलावा आगे बात करें क्वेश्चन नंबर फोर्थ की, लिटिल लीफ इन मैंगो, यानी कि आम का छोटी पत्ती रोग। इसके अलावा कैश्यू, यानी कि कैश्यू का छोटी पत्ती, little leaf in cashew due to deficiency of, ये किसके कारण है, तो ये जो है आपका जिंक के कारण ये डिफिशियंसी हुई है। ठीक है, इसके अलावा बात करेंगे आगे क्वेश्चन नंबर पाँच की, प्रॉपिंग इन बनाना। बनाना में प्रॉपिंग का क्या मतलब होता है, तो उसको सपोर्ट देना प्रॉपिंग कहलाता है। ठीक है, giving the support of plant. बात करेंगे डीनेबलिंग की, तो जो मेल पार्ट होता है बनाना में उसको जब हम रिमूव करते हैं तो उस प्रोसेस को हम डीनेबलिंग कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छः की। बात हो रही है क्वेश्चन नंबर छः में, the finest and most popular variety of mandarin orange. तो मैंडरिन ऑरेंज की जो है हमको फाइनेस्ट वेराइटी को बताना है, तो क्लेमेंटाइन जो है ये फाइनेस्ट वेराइटी है और ये इम्पोर्टेंट है, ये एग्ज़ाम में आया हुआ है। इसके अलावा बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सात की, black heart and hollow heart in potato occur. ये होता है क्लाइमेटिक कंडीशंस के कारण, यानी कि इन्वायरमेंटल कंडीशन के कारण ये जो है आपका ब्लैक हार्ट और होलो हार्ट होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर आठ की, what should be the spacing for standard variety of apple tea. Apple का जो स्टैंडर्ड वेराइटी है उसकी हम स्पेसिंग कितना रखेंगे, तो ट्वेंटी टू थर्टी फीट्स जो है वो स्पेसिंग रखेंगे। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के हिसाब से और आपको इसको याद रखना है। एप्पल से जो है IBPS AFO में एग्जाम में पूछा गया है। बात करें क्वेश्चन नंबर नौ की, which state has largest area in production of potato. Area और प्रोडक्शन के हिसाब से भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जो फर्स्ट पोजीशन पे आता है? आप सब लोगों को पता है उत्तर प्रदेश, यूपी जो है फर्स्ट रैंक पे है। यूपी जो है आपके आलू के उत्पादन में भी आगे है। इसके अलावा गेहूं के उत्पादन यानी वीट के प्रोडक्शन में भी और एरिया में भी जो है फर्स्ट पोजीशन पे आता है उत्तर प्रदेश। उसके अलावा बात करें which mango variety yield on average 16 ton per hectare and about 1600 plants can be recommended in one hectare. नाम से ही आप समझ गए होंगे कि हाई डेंसिटी प्लांटिंग वाली वैरायटी की यहाँ पर बात हो रही है। आम्रपाली जो है यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। ये आपके IBPS AFO के एग्ज़ाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अब हम बात करेंगे आगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। यहाँ पर बात हो रही है dieback in citrus and cracking of apple is due to deficiency of. आप सब लोग जानते हैं सिट्रस में जो है नींबू वर्गीय में जो है डाईबैक की काफ़ी समस्या होती है जो कॉपर के कारण होती है। इसके अलावा क्रैकिंग इन एप्पल, एप्पल में क्रैकिंग की समस्या भी कॉपर के कारण होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा आगे बात करें क्वेश्चन नंबर बारह की। यहाँ पर बात हो रही है in India propagation in fruits crop is most common and popular in, मतलब कि जो फ्रूट क्रॉप में प्रोपगेशन सबसे ज़्यादा किस फ्रूट क्रॉप में यूज़ करते हैं, तो ये आप सब लोग जानते हैं बनाना में सबसे ज़्यादा जो है प्रोपगेशन यानी प्रसारण की विधियों का प्रयोग करते हैं, ये पॉपुलर है और ये आपके AFO के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। इस पार्ट में हम केवल हॉर्टिकल्चर के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस को जानेंगे। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना है और एक छोटा सा काम करना है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह की, which of the following onion variety suitable for kharif crop. Kharif season के लिए जो है ऑनियन की कौन सी वेराइटी है जो सुटेबल रहेगी, तो भीमा सुपर, इसको ऐसे भी लिखते हैं B H I M A, ये दोनों जो है सही होगा, भीमा या double E M A Bhima. ठीक है, ये भीमा सुपर जो है सुटेबल है और ये भी आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, आया हुआ है। इसके अलावा प्रमालिनी, फिर विक्रम और चक्रधर, ये वैरायटी जो है ये सिट्रस की है, यानी कि लाइम यहाँ पर जो होगा राइट आंसर होगा, इनकी यहाँ पर वैरायटियाँ रहने वाली हैं। इसके अलावा आगे बात करेंगे to get maximum yield the spacing of banana, यानी कि बनाना के प्लांटेशन जो है रोबस्टा वैरायटी की लिए स्पेसिंग यहाँ पर पूछा गया है। 1.8 इंटू वन पॉइंट एट जो है मीटर स्क्वायर यहाँ पर स्पेसिंग रखेंगे रोबस्टा वैरायटी के लिए, और ये आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन सकता है क्योंकि ये एग्ज़ाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं बनाना के हमने दो क्वेश्चन यहाँ पर अभी कवर किए हैं। तो बनाना, मैंगो ये जो है हॉर्टिकल्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बनाना, मैंगो, सिट्रस, पपाया, यहाँ से एग्ज़ाम में हर एक एग्ज़ाम में क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। आगे बात करेंगे what is the time for planting unrooted cutting of grapes direct in the field. तो यहाँ पर सुटेबल टाइम पूछ रहा है प्लांटिंग के लिए जो अनरूटेड कटिंग है ग्रेप्स की, उनको अगर डायरेक्ट हमको फील्ड में लगाना है तो अक्टूबर का जो महीना होता है वो सबसे बेस्ट टाइम माना जाता है और यहाँ पर राइट आंसर आपका अक्टूबर ही होने वाला है। इसके अलावा आगे बात करें Chausa, Dasheri, Langra variety of mango are available from. देखिए मैंगो से ये दूसरा क्वेश्चन है, ये मैंगो की वेराइटी है चौसा, लंगड़ा, दशहरी, ये मार्केट में कब अवेलेबल होती हैं, इनका अवेलेबल यानी अवेलेबिलिटी कब आती है, तो मई से जून का महीना जो होता है इस टाइम इनकी अवेलेबिलिटी आ जाती है और ये आपके IBPS AFO 2016 में आए हुए क्वेश्चन हैं। जी हाँ, चलिए आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 की। तो यहाँ पर बात हो रही है the most popular grape variety in India is. तो यहाँ पर ग्रेप की सबसे ज़्यादा पॉपुलर वैरायटी का नाम जाना पूछा है, आप सब लोग जानते हैं थॉमसन सीडलेस जो है मोस्ट पॉपुलर वैरायटी है ग्रेप की और ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है। थॉमसन सीडलेस से एग्जाम में और क्वेश्चन भी आते हैं कि थॉमसन सीडलेस काई की वैरायटी है, तो ये ग्रेप की वैरायटी है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आगे बात करेंगे which one of the following is an example of sorosis type fruit. ये टाइप ऑफ फ्रूट से एग्जाम में क्वेश्चन आया है और ये आपके IBPS AFO के 2016 के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। जैक फ्रूट जो है यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। इसके अलावा बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 20 की। तो यहाँ पर बात हो रही है the pungency in injured garlic is due to presence of. जो गार्लिक है इंजर्ड गार्लिक, उसमें जो पंजेंसी आती है, मतलब जो उसमें स्मेल आती है या जो उसमें सुगंध आता है हम कह सकते हैं, एलिनेस के कारण आती है। ये एलिनेस केमिकल होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है पंजेंसी के लिए, एलाइसिन भी हम इसको कह सकते हैं, एलिनेस इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 से ट्वेंटी तक जो है हमने जान लिया है। और यहाँ पर हम बात करें तो फर्स्ट से लेके ट्वेंटी तक ये सभी टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन आपके IBPS AFO के अलग अलग साल में आए हुए हैं। मोस्टली क्वेश्चन 2016 से लिए गए हैं। 2016 में आप लोगों को भरोसा नहीं होगा, हॉर्टिकल्चर से जो है ट्वेंटी क्वेश्चन आए हुए थे, लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी वन क्वेश्चन जो है हॉर्टिकल्चर से आए हुए थे। तो इस वीडियो में हमने हॉर्टिकल्चर का पार्ट वन जाना है जो कि IBPS AFO में आया हुआ है। नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्दी लाएंगे जिसमें हम पार्ट सेकंड में हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड और सारे क्वेश्चंस को जानेंगे। इस टाइप अब जो इस टाइप की जो सीरीज़ हम चलाएंगे इसमें पहले सब्जेक्ट वाइज आपको कवर करवाएंगे, फिर उसके बाद आपको फुल लेंथ जिस जैसे इस बार हमने दो फुल लेंथ टेस्ट भी आपको दिलवाए थे मॉक टेस्ट टाइप के, तो उस टाइप का भी हम आपको एग्जाम के टाइम पे रखेंगे। पहले आपको सब्जेक्टिव टाइप कवर करवाएंगे जैसे एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस, हॉर्टिकल्चर, इनके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस लाएंगे। उसके बाद आगे फिर समय के हिसाब से हम उसको मिक्स भी करेंगे। अगर ये आप कंप्लीट वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो ये हमारे जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है AGRI MANTRA का, जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं AGRI MANTRA सर्च करके। वहाँ पर आपको AGRI MANTRA को डाउनलोड करना है एप्लीकेशन को, और वहाँ पर आप इस वीडियो की कंप्लीट पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है और एप्लीकेशन की डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलने वाली है। इसके अलावा आगे हम बात करें तो अब क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में बात करें, यानी कि ये जो क्वेश्चन है इसका आपको जवाब कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन है internal necrosis in mango and internal cork in apple due to deficiency of. ये भी आपका IBPS AFO 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, तो इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा उसको हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्रिय छात्रों, स्टूडेंट्स, दोस्तों, आशा करूंगा कि आपको ये पार्ट और ये नया कॉन्सेप्ट आपको पसंद आएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। क्वेश्चन आपको किस टाइप से लगे हैं आप इसकी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एक छोटा सा काम करना ना भूलिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ज़रूर। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।